तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।
चुनाव ख़त्म हो चुके हैं, एग्जिट पोल आ चुके हैं और अब akhilesh yadav का कहना है कि
मैं अपने रांडी रोने शुरू करता हूँ।
मतलब साफ बात है, अगर हम जीतें तो डेमोक्रेसी की जीत हुई है, वोट बहुत अच्छे से दिए गए हैं, जनता ने अपने वोटिंग पावर का यूज़ किया, जनता ने आ, नए यूपी की मांग की है, अच्छे सरकार की मांग की है, योगी सरकार से त्रस्त आ गए थे, तमाम चीज़ें। लेकिन वहीं पासा उल्टा पड़ जाए, भाजपा फिर से वापस आ जाए, भाजपा जीतती हुई दिखाई दे, बस एग्जिट पोल है, बस दिखाई दे रही है, सबका अनुमान ही लगाया जा रहा है, उन्होंने रिजल्ट का वेट भी नहीं किया। लेकिन उनको इसी में समझ में आ गया कि EVM ख़राब है, EVM हैक है, वोटों की चोरी हो रही, गाड़ियां पकड़ी जा रही हैं। बनारस के डीएम को कहना पड़ रहा है कि वो एक प्रैक्टिस, प्रैक्टिसिंग पर्पस से कॉलेज में भेजी जा रही थी, जो हर बार होता आया है और आज भी हो रहा है, और कोई ऐसी चीज़ नहीं कि वो रियल है, वो डमी थे, वो मतलब उसका रियल वोटिंग से या रियल वोटिंग पैकेजेस से, EVM मशीनों से कोई लेना देना ही नहीं है।
समस्या एक छोटे से कन्फ्यूज़न को लेके हुई है। एक EVM का छोटा पिकअप 20 EVM को लेके जा रहा था यूपी कॉलेज, और यूपी कॉलेज में कल 1000 कर्मचारियों का प्रशिक्षण है। काउंटिंग की सेकंड ट्रेनिंग कर्मचारियों की है, क्योंकि परसों यहाँ पे काउंटिंग होनी है। सेंट्रल गवर्नमेंट के कर्मचारी जो काउंटिंग कराते हैं उनका फर्स्ट प्रशिक्षण इसी EVM के माध्यम से उसी यूपी कॉलेज में हो चुका है। कल उनका सेकंड प्रशिक्षण था, और क्योंकि प्रशिक्षण के दौरान कंट्रोल यूनिट और वीवीपैट की ज़रूरत पड़ती है जिससे वो गिनवाई करते हैं, उसी को लेके वहाँ पे जो 20 EVM का पिकअप जा रहा था उसको कुछ लोगों ने पकड़ लिया, घेर लिया और ये स्प्रेड किया गया कि ये पोलिंग वाली EVM है। उनके द्वारा समझ में, अब मैं कह नहीं सकता एग्जैक्टली क्या हुआ, लेकिन ये हर साल की, हर इलेक्शन की, हर बार की प्रक्रिया है। दोनों ट्रेनिंग कर्मचारियों की EVM के माध्यम से होती हैं। ये मूवमेंट कोई नया नहीं है।
उसके बावजूद ये लोग आके कह रहे हैं, akhilesh yadav ने ऐसा लग रहा था कि किसी दंगे को, राइट को इंसाइट करने की बातें चल रही हैं, इनके ऊपर तो केस हो जाना चाहिए। कह रहे हैं अपने कार्यकर्ताओं से, समर्थकों से, जनता से आह्वान कर रहे हैं कि जितने भी जहाँ काउंटिंग हो रही है वहाँ पे आप पूरा किलाबंदी कर दो, घेराव कर दो, पता नहीं क्या क्या कर दो। अगर वो चीज़ गलती से राइट में बदल गई तो क्या आपकी इच्छा राइट की ही हो तो, ताकि दोबारा चुनाव हो, ताकि दोबारा कुछ ध्वस्त हो जाए, ताकि मशीनें ध्वस्त हो जाएं। कुछ अगर गलत की तरफ चला गया, सरकार को फोर्सेज यूज़ करनी पड़ी, तब तो आप और विक्टिम कार्ड खेलेंगे। तो ऐसी गंदी ओछी politics करने की क्या ज़रूरत है। और ये कौन सी बात हुई हर उस पार्टी की जो अपने आप को जब हारता हुआ देखती है, स्पेसिफिकली नॉन बीजेपी पार्टी है। मैंने ये नोटिस किया है, भाजपा कई जगह हारती है, भाजपा पंजाब में भी हारेगी। भाजपा के पंजाब के लोगों ने तो नहीं कहा कि EVM हैक हो गया, वोट चोरी हो गए, उसी तरीके से चुनाव हर जगह हो रहे हैं। तो अगर भाजपा को वोट चुराने ही थे तो पंजाब में सरकार क्यों नहीं बन पाई पिछले दो तीन बार से, कई बार से?
भाजपा कई जगह और बिल्कुल नेक टू नेक फाइट में है, मणिपुर, गोवा, उत्तराखंड, हर जगह। क्यों नहीं वहाँ EVM हैक हो रहा है, वोटों की चोरी हो रही है? मुझे समझ में नहीं आ रहा इस बात का क्या तुक है कि सारा इनका टंटा जब यूपी, दिल्ली, यहाँ वहाँ कुछ भी अगर ऐसा होता है तो हारते वक्त इनका ये नाटक शुरू हो जाता है। ये आपकी कमज़ोरी दर्शाता है, आपकी हिपोक्रेसी दर्शाता है और आपका हारने का डर दर्शाता है। ये डर, ये इनके निकले हुए शब्द साफ साफ जाहिर होते हैं कि सपा सरकार फिर से हार रही है। और कुछ बहुत बहुत बड़े बड़े पत्रकारों ने यूट्यूब पे लाइव करके, बड़े बड़े चैनलों पे लाइव करके ये बोला, कई कई घंटे का लाइव किया और एकदम साबित कर दिया कि सपा सरकार आ रही है, इसका कोई संदेह ही नहीं है। मैं तो हर जगह होके आया हूँ। मैं 10 तारीख को उनसे बात करना चाहूँगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का, दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।